दोस्तों फाइनली आज Drdo ने वो हथियार बनाकर तैयार कर लिया है जिसको लेकर अब तक हमको रशिया के ऊपर निर्भर रहना पड़ता था। और हमारे इस हथियार के आ जाने के बाद हमारी रशिया के ऊपर से निर्भरता पूर्ण रूप से खत्म हो जाएगी। दरअसल इस समय जो हमारी सेना man portable air defence system का इस्तेमाल करती है, उसको अब तक हम रशिया से लेते आए हैं और रशिया के इस man portable air defence system का नाम इग्ला एस है। इस समय हमारी सेना भारी संख्या में Igla S man portable air defence system का इस्तेमाल करती है, लेकिन आज Drdo ने हमारी सेना के लिए laser beam guided man portable air defence system को बनाकर तैयार कर लिया है। Drdo का ये man portable air defence system एक नई क्रांति लाने वाला है, क्योंकि हमारे इस man portable air defence system में हम अपनी मिसाइल को काफी आसानी से गाइडेंस दे सकेंगे, जिसका फायदा हमको ये होगा कि हमारे man portable air defence system की एक्यूरेसी काफी हद तक बेहतर हो जाएगी और हम अपने इस man portable air defence system की मदद से काफी आसानी से दुश्मन देश के छोटे से छोटे ड्रोन को भी मारकर गिरा सकेंगे। और बताया ये जा रहा है कि Drdo की तरफ से इस man portable air defence system के प्रोटोटाइप को अगले साल तक बनाकर तैयार कर लिया जाएगा, जिसके तुरंत बाद ही इस man portable air defence system की टेस्टिंग शुरू हो जाएगी और जैसे ही टेस्टिंग पूरी हो जाएगी उसके तुरंत बाद ही इस man portable air defence system को हमारी सेनाओं को सौंप दिया जाएगा। और बताया यह भी जा रहा है कि शुरू में इस man portable air defence system के हमारी सेना की तरफ से 200 की संख्या में लॉन्चर को खरीदा जाएगा और 1200 के करीब इन लॉन्चर की मिसाइल को खरीदा जाएगा। हम पहले ही देख चुके हैं कि रशिया और यूक्रेन के युद्ध में यूक्रेन की सेना के man portable air defence system ने रशिया की सेना को भारी नुकसान पहुंचाया है। हम अपने इस स्वदेशी man portable air defence system की मदद से काफी आसानी से दुश्मन देश के ड्रोन, हेलीकॉप्टर और फाइटर जेट को मारकर गिरा सकेंगे। हमारे इस man portable air defence system की सबसे खास बात यह रहने वाली है कि ये कीमत के मामले में रशिया के इग्ला एस से भी सस्ता होगा, जिसका फायदा हमको जब होगा जब भविष्य में हम अपने इस man portable air defence system को अपने फ्रेंडली कंट्रियों को एक्सपोर्ट करेंगे। Drdo के इस man portable air defence system से अब ये बात तो क्लियर हो चुकी है कि अब हम एक और नए क्षेत्र में पूरी तरीके से आत्मनिर्भर हो चुके हैं और अब हमको रशिया के ऊपर और ज्यादा निर्भर नहीं रहना पड़ेगा। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि हमारी सेनाओं को कितनी संख्या में Drdo के इन man portable air defence system को खरीदना चाहिए। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video. Have a good day.